प्रभु का धन्यवाद हो, फिर से एक बार प्रभु ने हमें एक और मौका दिया कि हम प्रभु का चरणों में जाकर प्रभु का वचन को पढ़ें और उसके ऊपर हम मनन करें। तो हम आज बाइबल अध्ययन के लिए पढ़ेंगे इब्रानियों की पत्री, उसका पांचवा अध्याय और उसकी एक से दस आयत तक पढ़ेंगे और उसके बाद प्रभु का वचन के ऊपर हम मनन करेंगे। तो हम पढ़ते हैं पहली आयत से, क्योंकि हरेक महायाजक मनुष्यों में से लिया जाता है और मनुष्यों के लिए उन बातों की सेवा में जो परमेश्वर से संबंध रखती है ठहराया जाता है कि भेंट और पाप बलि चढ़ाया करें। वह अज्ञानों और भूलों भटकों के साथ नमी से व्यवहार कर सकता है, इसलिए कि वह आप भी निर्भरता से घिरा है। इसलिए उससे चाहिए कि जैसे लोगों के लिए वैसे ही अपने लिए भी पाप बलि चढ़ाया करे। वह आदर का पद कोई अपने आप से नहीं लेता, जब तक कि हारून के समान परमेश्वर की ओर से ठहराया न जाए। वैसे ही मसीह ने भी महायाजक बनने की बड़ाई अपने आप से नहीं ली, पर उसको उसी ने दी जिसने उससे कहा था, तू मेरा पुत्र है, आज मैं ही ने तुझे उत्पन्न किया है। इस प्रकार वह दूसरी जगह में भी कहता है, तू मलिकिसिदक की रीति पर सदा के लिए याजक है। यीशु ने अपने देह में रहने के दिनों में ऊँचे शब्द से पुकार पुकार कर और आँसू बहा बहा कर उससे जो उसको मृत्यु से बचा सकता है, बचा सकता था, प्रार्थनाएँ और विनंती की और भक्ति के कारण उसकी सुनी गई। पुत्र होने पर भी उसने दुख उठा उठाकर आज्ञा माननी सीखी और सिद्ध बनकर हमने सब आज्ञा मानने वालों के लिए सदा काल के उद्धार का कारण हो गया और उसे परमेश्वर की ओर से मलिकिसिदक की रीति पर महायाजक का पद मिला। प्रभु, हमने जो वचन पढ़ा इस वचनों को आशीषित करें। आज हम महायाजक के बारे में हम मनन करने वाले हैं। आज का हमारा शीर्षक है, यीशु हमारा महायाजक है। यीशु हमारा महायाजक है। उसको हम यही सकते जीसस क्राइस्ट और हाई प्रीस्ट। तो उसके ऊपर हम मनन करेंगे। देखिए, हम जानते हैं पुरानी किताब में, ओल्ड टेस्टामेंट में, पुराना करार में हम देखते हैं कि आ, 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 परमेश्वर के हजूर में जाने के लिए या पवित्र महास्थान में जाने के लिए याजक को नियुक्त किया जाता था। और वो आयोजक का काम रहता था कि वो लोगों को वती एक प्रतिनिधित्व का काम करे, मतलब कि एक मीडिएट के रूप में वो काम करे, जो बलिदान चढ़ाना है, लोगों को वती पापों के का प्रायश्चित करना है और बहुत सारे ऐसे काम जो है वो आ, लोगों के वती उसको करना रहता था। तो वो लोगों के वती एक प्रभु के सामने वो मीडिएट के रूप में काम करता था। और वो महासाधन में किसी को महा देखिए पवित्र स्थान में जाने के लिए किसी को अनुमति नहीं थी, खाली वो जो है महायाजक है वो ही वहाँ पे जा सकता था। और वो महायाजक को नियुक्ति वचन में हमने पढ़ा, वो मनुष्य में से लिया जाता था और मनुष्य के लिए वो काम करता था। हम पहले वचन में हमने पढ़ा, वहाँ पे लिखा हुआ है। और वो हम पहले अध्याय, वह पहली आयत में पढ़ते हैं, क्योंकि हर एक महायाजक मनुष्य में से लिया जाता है और मनुष्य ही के लिए उन बातों के विषय में जो परमेश्वर संबंध रखती है ठहराया जाता है कि भेंट और पाप बलि चढ़ाएगा। देखिए, लोगों के वती वो पाप बलि और भेंट चढ़ाते थे परमेश्वर के हजूर में। किसी को अनुमति नहीं थी, खाली महायाजक जाता था और लो, लोगों के वती वो वहाँ पे प्रतिनिधित्व करता था। लेकिन हम देखते हैं आगे एक हारून के एक एग्जाम्पल के रूप में हम अगर देखें तो हारून जो है, हारून को भी परमेश्वर ने नियुक्त किया था एक याजक के रूप में। वो चौथी आयत में हम पढ़ते हैं, यह आदर का पद कोई अपने आप से नहीं लेता था जब तक कि हारून के समान परमेश्वर की ओर से ठहराया ना जाए। देखिए, परमेश्वर किसको ठहराना था, किसको महायाजक के रूप में ठहराना, वो परमेश्वर की ओर से नियुक्त किया जाता है और वो आ, लोगों के प्रति ये काम करता है। लेकिन हम अगर नया करार में हम आते हैं, हम नया करार के विश्वासी, हम नए विश्वासी है, हम देखते हैं हमारे लिए यीशु मसीह महायाजक है, वो महायाजक बन गया हमारे लिए। उसने आ, आ, हमारे और परमेश्वर के बीच में जो दीवार थी, जो बाधाएं थी, को हम परमेश्वर के पास नहीं जा सकते। जैसे कि एक आयोजक, हम पुराने नियम में देखते हैं, एक याजक जो नियुक्त किया जाता था वो ही पवित्र स्थान में जाता था और लोगों के वती वो ही पाप बलि और जो कुछ भी भेंट चढ़ानी थी वो ही करता था। एक मीडिएटर के रूप में वो काम करता था, मध्यस्थी का काम वो कर, करता था। लेकिन हम देखते हैं नए किताब में यीशु मसीह हमारे लिए एक महायाजक बन गया। उसने आ, हमारे लिए इस दुनिया में आ, जीवन बिताया, एक मनुष्य बनकर इस पृथ्वी में आ गया। और आ, हम देखते हैं वो हमारे, हम जैसे कष्ट सहते, कैसे जैसे हम मुसीबत से जीवन गुजारते हैं, तकलीफ में से सफरिंग हमारे जीवन में आता है, हम सफ़र करते हैं, ऐसे ही वो भी इस दुनिया में थे तब हमारे समान वो परखा गया। बाइबल में लिखा हुआ हमारे समान, अगर हम चौथी आयत में, चौथे अध्याय में अगर पढ़े, वहाँ पे पंद्रहवें आयत में अगर हम पढ़ते हैं, वहाँ पे लिखा हुआ है, क्योंकि हमारे ऐसा माजक नहीं जो हमारी निर्बलता में हमारे साथ दुख न सके, वरन वह सब बातों में हमारे समान परखा तो गया, तो भी निष्पास निष्पाप निकला। देखिए, वो हमारे समान परखा गया, हमारे समान उसको दुख जीवन में आया, हमारे समान उसकी परीक्षा की गई, लेकिन फिर भी वो निष्पक निष्पाप निकला और और उसको ये हमारे लिए एक महायाजक बन गया। उसने हमारे पापों के लिए अपना जीवन बलिदान किया और इतना ही नहीं, लेकिन वो जिंदा भी हो गया और आज भी वो जिंदा परमेश्वर है। देखिए, इस दुनिया में कई सारे लोग इस धरती में आए, कितने महान लोग जो अपने आप को कहते थे परमेश्वर महान व्यक्ति या आ, महान व्यक्ति आ, बोल सकते हैं, महान आ, मतलब वो अच्छा काम करने वाला व्यक्ति, एक ईश्वर के समान जीवन जी के चले गए। लेकिन कोई भी अभी तक हमने कहीं पे भी ऐसा लिखा नहीं है, कोई किताब में हमने पढ़ा नहीं, कोई धर्मग्रंथ में ऐसा पढ़ा नहीं कि कोई पर्टिकुलर व्यक्ति या वो मर गया और फिर से जी उठा। हमारा परमेश्वर वही अकेला है, यीशु मसीह, जो ही इतिहास में उसके सिवा और कोई भी मर गया और जिंदा नहीं हुआ है। सलाह के लिए वो जिंदा है। देखिए, कोई आदमी इस दुनिया में मर गया और वो जिंदा हो गया, वो बात अलग है, लेकिन फिर भी वो ऐसा नहीं कि सदा के लिए जिंदा रहा होगा। देखिए, हम देखते बाइबल में लिखा है और हम दे कई विटनेस को हम सुनते हैं कि मुर्दा जिंदा होता है और बाइबल का वचन के अनुसार ये चमत्कार भी होता है कि लोग मुर्दे को भी जिंदा होते हैं यीशु मसीह के नाम से। लेकिन उसका मतलब नहीं है कि सदा के लिए जीवित हो गया, वो मर गया, जिंदा हो गया, फिर से वो लोग मर गए होंगे। लेकिन आ, हमारा यीशु मसीह ऐसा नहीं था। वो एक बार हमारे लिए क्रूस पर मर गया और सदा के लिए वो जिंदा हुआ, तीसरे दिन जिंदा होकर सदा के लिए वह जिंदा है। ऐसा नहीं है एक म, आ, को सामान्य मनुष्य के रूप में वो सदा के लिए मर गया, फिर जिंदा हुआ, फिर से मर गया, ऐसा नहीं है। एक बार वो मर गया और एक बार जिंदा हो गया सदा के लिए। देखिए, ये महायाजक हमारे लिए आ, महा हाई प्रीस्ट बन गया और हमें परमेश्वर ने हमारे पापों से, हमारे अधर्म से हमें छुड़ा लिया। जो हम देखते पुराने ज़माने में जो आ, आ, महायाजक जो नियुक्त किया जाता था, वो ही पवित्र स्थान में जाके सबके लिए वो निवेदन करता था, सबके लिए पापों के लिए बलि चढ़ाता था, भेंट चढ़ाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है। जो दीवार थी परमेश्वर के पास जाने की, पवित्र परमेश्वर को पुकारने की, पवित्र के पास जाने की जो दीवार थी, उसको यीशु मसीह ने आ, तोड़ दिया। और आज हम क्या है, आज हम परमेश्वर को डायरेक्टली हम प्रार्थना कर सकते हैं, परमेश्वर को हम डायरेक्ट प्रार्थना के द्वारा उसको पुकार सकते हैं, उसके साथ हम बातचीत कर सकते हैं, उसके साथ हम हमारा रिलेशन रख सकते हैं। बीच में किसी के आने की जरूरत नहीं। यीशु मसीह के नाम में हमें यह अधिकार मिला हुआ है और हम महायाजक के रूप में बन, वो महायाजक बन गया, उसके द्वारा हम पवित्र स्थान में जा सकते हैं। पवित्र प्रभु के पास हम अपने पापों के लिए और सब जो बलि लेके हम उसके पास जा सकते हैं निष्कलंक। कोई भी वहाँ पे रुकावट नहीं है। जो रुकावट थी, जो पर्दा जो था, वो उसको गिरा दिया गया, उसका दो पार्ट हो गया और जो पहले बंधा हुआ था वो सदा के लिए ऐसे आ, हमारे लिए वो एक चट्टान के रूप में था, उसको तोड़ दिया गया है, वो फट गया और वो हर एक चीज़ संपूर्णता से हो गई। और आज हम पवित्र स्थान में जाने के लिए, प्रभु के पास जाने के लिए हमारे पास यीशु मसीह के नाम में अधिकार है। यीशु मसीह के द्वारा हमें ये सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि हमारे लिए यीशु मसीह एक महायाजक, high priest, great high priest हम उसको बोल सकते हैं। वो हमारे लिए महायाजक बन गया और वो हमारे लिए निवेदन करता है। हमारे, हम डायरेक्टली प्रभु को प्रार्थना कर सकते हैं और हम देखते हैं, हमें किसी पर, किसी के द्वारा जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी को उसमें बीच में लाने की ज़रूरत नहीं है। हम हम डायरेक्टली प्रभु के पास जा सकते हैं, प्रार्थना निवेदन कर सकते हैं, प्रभु के साथ, प्रभु को हम अपनी बातें हम बता सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। ये इसलिए परमेश्वर ने उसके सारे नामों में श्रेष्ठ नाम दिया गया कि बाइबल कहती है हर एक जीव कबूल करेगी यीशु ही प्रभु है। ऐसा नहीं है यीशु प्रभु है, यीशु ही प्रभु है, मतलब और कोई नहीं है, खाली वही प्रभु परमेश्वर है और वो ही हमारा महायाजक है। तो आज हमें एक दृढ़ निश्चय है प्रभु यीशु मसीह के द्वारा, एक हमें हियाव है कि हम परमेश्वर के पास जा सकते हैं, उसको निवेदन कर सकते हैं, हमारी समस्या को परमेश्वर के पास लेके जा सकते हैं और प्रभु हमारी प्रार्थना को सुनता है, उसका जवाब भी देता है, हमें संभालता है, हमें बचाता है। क्योंकि उसने इसीलिए हमको बचाने के लिए तो इस दुनिया में आया, हमको बचाने के लिए वो एक महायाजक बन गया और उसके द्वारा हम इस दुनिया में इस हम हम एक पवित्र प्रजा बन के हम रह सकते हैं, एक बोल्डली हम इस दुनिया में रह सकते हैं। देखिए, हमें परमेश्वर ने एक पवित्र संत के रूप में हमें परमेश्वर हमको आ, हमारी पहचान एक पवित्र संत के रूप में परमेश्वर ने हमारे लिए किया है। देखिए कितनी अद्भुत बात परमेश्वर ने हमारे लिए किया है। लेकिन आज हम देखते हैं दुनिया में ये ऐसी चीज़ों के लिए, ऐसी बातों को मानने के लिए आदमी को एक मूर्खता जैसा लगता है, एक मूर्ख मूर्खता जैसी बातों लगती है, एक मतलब एक आदमी को ऐसा लगता है ये ये क्या चीज़ है, ये ऐसा लोग समझते हैं। लेकिन जो हमारे यीशु मसीह हमारे लिए महायाजक है। दुनिया कुछ भी सोच ले, दुनिया कुछ भी उसके बारे में सोचे, लेकिन यीशु मसीह हमारा महायाजक है, वही हमारा उद्धार करता है। और प्रभु का वचन हमें कहता है मार्ग, सत्य और जीवन। मार्ग भी वही है, सत्य और आ, सत्य भी वही है और जीवन भी वही है। हमें कहीं किताब पढ़ रहा था कि एक कोई कोई आ, किसी के धर्म के बारे में नहीं बोलना चाहता हूँ, लेकिन कोई किताब में ऐसा लिखा है कि वो धर्म ऐसा बोलते हैं कि जो मार्ग और सत्य और जीवन है उसकी तुम खोज करो। वहाँ पे ऐसा नहीं लिखा, वो धर्म ऐसा नहीं बता रहा है कि मार्ग, सत्य और जीवन ये हमारे इधर है, हमारे धर्म में है, ऐसा नहीं। लेकिन वो भी ऐसा बता दे कि मार्ग, सत्य और जीवन जो है उसकी खोज तुम्हें तुम करो। तो उसकी खोज तो हमारे यीशु मसीह में ही है। जो बाइबल पढ़ेगा तो उसको पता चलेगा मार्ग, सत्य और जीवन कौन है। तो यीशु मसीह हमारे लिए महायाजक है। तो आज हम परमेश्वर का वचन हमें कहता है, वो हमारे लिए हाई प्रिस्ट है। हम उसके पास जा सकते हैं, अभी कोई रुकावट नहीं है, अभी कोई बाधाएँ नहीं है, सबको तोड़ दिया गया है। और हम एक हिम्मत के साथ प्रभु प्रभु के पवित्र स्थान में जा सकते हैं। और प्रभु के लिए हम प्रभु के सम्मुख में जाकर प्रभु के साथ हम अपनी समस्या, हमारी हर एक बातों को निवेदन कर सकते हैं प्रार्थना के द्वारा, विनती के द्वारा। हम इस दुनिया के लिए, हमारे और लोगों के लिए वहाँ पे हम विनती कर सकते हैं। अभी कोई वहाँ पे रुकावट नहीं, कोई दूसरा कोई है ही नहीं। हमको ये अधिकार परमेश्वर यीशु मसीह के नाम पे में मिला है और उसका हम उपयोग करना चाहिए, हम उपयोग करें। तो आज इस वचन के द्वारा परमेश्वर आप सबको आशीष करें। आमीन।